नमस्कार, मैं हूं ऋचा शर्मा और आप देख रहे हैं Bharat Live. Bihar में कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ रहा है, आंकड़े लगातार बढ़ रहे हैं और विपक्ष लगातार सरकार से सवाल दागता नजर आ रहा है, हर मुद्दे पर सरकार को घेरता नजर आ रहा है। इसी बीच पूर्व सीएम Rabri Devi ने भी सरकार पर प्रहार किया है। उन्होंने ताबड़तोड़ कई ट्वीट्स किए हैं और क्वारंटीन सेंटर की व्यवस्था पर सवाल खड़ा किया है। साफ तौर पर उन्होंने ये स्पष्ट कर दिया है कि क्वारंटीन सेंटर का हाल क्या है। दरअसल ट्वीट करके उन्होंने Nitish सरकार की क्लास लगा दी है। उन्होंने लिखा है, सरकार की तरफ से मीडिया का प्रवेश वर्जित किया गया है ताकि उनका असली चेहरा बाहर उजागर न हो। भ्रष्टाचार चरम पर है, अधिकारी सब लूट रहा है, जनप्रतिनिधि दरकिनार है। बद इंतजामी का आलम यह है कि लोग मानसिक अवसाद के शिकार होते जा रहे हैं और कुछ लोग वहां से भागने को मजबूर हो रहे हैं। Bihar के क्वारंटीन सेंटरों के बाहर से आए अप्रवासी मजदूरों के लिए खाने व अन्य बुनियादी सुविधाओं की कोई व्यवस्था नहीं है। इस कारण इन प्रवासी मजदूरों को काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। अधिकारी वहां आवासीय लोगों को खाना मांगने पर मारपीट कर प्रताड़ित कर रहे हैं। ये क्वारंटीन सेंटर यातना सेंटर बन गए हैं। जब सरकार को इन परेशान लोगों का सहारा बनना चाहिए, उन्हें विश्वास दिलाना चाहिए कि इन लोगों के स्वास्थ्य और आर्थिक सुरक्षा की जिम्मेदारी सरकार की है, तब निर्दयी Bihar सरकार उनके साथ बदसलूकी की सारी हदें पार कर रही है। बेहद अफसोसनाक और चिंतनीय। इतिहास में इतना गरीब विरोधी और संकीर्ण मानसिकता वाली सरकार नहीं रही होगी। Bihar सरकार प्रवासी मजदूरों की लगातार उपेक्षा करते आ रही है। क्वारंटीन सेंटरों में बिस्तर, शौचालय, पानी, खाना इत्यादि का कोई प्रबंध नहीं है। खाना के नाम पर नून भात, स्वास्थ्य जांच के नाम पर कागजी खाना पूर्ति। हम अपने गरीब भाइयों के साथ खड़े हैं और सरकार से आग्रह करते हैं कि अगले 24 घंटे में व्यवस्था सुधारे। जिस सरकार में संवेदना, करुणा और अपनत्व का अभाव हो, उसे कोई हक नहीं है कि सत्ता में रहने का। इस गरीबों की गरिमा और आत्मसम्मान के साथ भेदभाव कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो Rabri Devi ने चेता दिया है Nitish सरकार को और साफ तौर पे उन्हें हड़का दिया है, ये कह दिया है कि अब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। गरीबों के आत्मसम्मान के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। और वहीं दूसरी तरफ क्वारंटीन सेंटर की व्यवस्था को लेकर भी उन्होंने सीएम Nitish को आड़े हाथों लिया है। देखना दिलचस्प होगा कि सत्ता पक्ष की तरफ से जवाब क्या आता है। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए Bharat Live. नमस्कार।
बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।